नमस्कार, सनातन विचार में आपका स्वागत है, आज इस पुस्तक पर हम चर्चा कर रहे हैं, वह गीता प्रेस ग्वरखपुर द्वारा प्रकाशित, श्रीमन महाभारत अंतरगत, श्री विश्नु सहस्र नाम है, श्रीमदाद शंकराचारे कृत भाष्य और हिंदी अनुव अभी जो पुस्तक गीताप्रेस की वेबसाइट पर उपलब्द है, गीताप्रेस.org और गीताप्रेस.bookshop.in उस पर पुस्तक का मूली 50 रुपय है, अनुवादक में नाम लिखा है भोला, इनके पूरे नाम का परिचय अंदर निवेदन प्राथना में दिया गया है, कुल प प्रार्थना, महाभारत में भगवान के अनन्य भक्त पितामा भीश में द्वारा भगवान के जिन परंपवित्र सहस्त्र नामों का उपुदेश किया गया, उसी को श्री विष्णु सहस्त्र नाम कहते हैं। आना चाहिए था वहीं जड़कर भीश में सदर निपुन जड़िये ने एक परम सुन्दर परम आनंद प्रद अमूल लिवस्तु तयार कर दिये हैं। इलोकिक और परलोकिक कामना सिद्धी के साथ ही यथा धिकार भगवान की अनेने भक्ति या सायूद जो मुक्ती तक की प्राप्ति का सुगंता से हो सकती है। प्राथकों पर बड़ा उतकार किया है। मेरी प्रातन है कि पाथक इसका अर्ध्यन और मनन करके विशेश लाब उठाव है। अनुमान प्रशाद पुद्दार कल्यान संपादक ये 1990 का लेक है। यहां से विश्णु सहस्त्र नाम प्रारंभ हो रहा है। जो सहस्त्र नाम है वो 142 तक में है। शलोक संख्या 113 के बीच में युधिस्टिर और भीष्म पितामा के बीच में समवाद हैं और उसी समवाद के अंदर गत फिल भीष्म पितामा जो हैं वो सहस्त्र नाम जो हैं उनकी व्याख्या करते हैं पुस्तक का ले आउट मेरा अनुमान है कि अभी भी जो संस्क्रण आ रहे हैं उसमें मूलता है ऐसा ही होगा क्योंकि गीता प्रेस की अन्य पुस्तकों में भी जो हमने शिमत्भवद गीता के भासिशे देखे हैं उसमें इसी तरह का रहा है यह जो कॉलम में आप बोल्ड में बाय साइट देख रहे हैं यह आदि शंक्राचारी जी के मूल संस्क्रित का पाठ है यहां हिंदिय अनुवाद है यह श्लोक है जो महाभारत से लिया गया है श्लोक की संख्या दी गई है उस तक में पच्छेद भी है जिससे श्लोकों का उचारण, नामों का उचारण सबसे जो महत्वकून है वह आप सही तरीके से कर सकते हैं और बहुत ही सुगम हो जाता है उससे इसका पाठ करना और फिर नीचे जो है श्रियादि शंक्राचारी जी का भाष्य आ जाता है ऐसा आप देख सकते हैं जहां भाष्य है वहाँ नहीं है और जितर अनुवाद है वहाँ देखेगा कि कुछ अंश बोल्ड में है तो अंतर वहाँ यह है कि श्रियादि शंक्राचारी जी ने बहुत सारे ग्रंथों से उपनिशदों से श्रिमत भगवत गीता से पुरानों से रेफरेंसेज दिये हैं कोट्स दिये हैं तो व ताश्पतर उपनिशद मुंडग उपनिशद इस प्रकार से यहां हिंदी अनुवाद में रेफरेंस नहीं दिया गया है और श्लोक संख्या 10 में आदिशंक्राचारी ने जो व्याख्या की है वो सबसे लंबी व्याख्या है इस पुस्तक में किसी एक श्लोक की और उसमें अपना एद्वायत सिधांत जो है वह मत प्रकट किया है और विभिन गरंतों से कई सारे उन्होंने उसमें रेफरेंस डाले यह देखे इसलोक संख्या 10 है आद हरे और एक तरह से एद्वायत मत वो अपना यहां पर स्थापित किया है इसके अलावा श्लोक संख्या 123 में जो आदि शंकराचायर जी का एक दूसरा महत्वपूर्ण जो उनकी मानेता है वो है कि ग्यान जो है वही मोक्ष का साधन है तो उसको श्लोक संख्या 123 में स्थापित किया है तो दस और 123 यह दोनों ही जो सहस्र नाम हैं उसके बहार आते हैं 120 में जहां सहस्र नाम समार्थ होता है उसके बाद से लिए 122 सक में महात्मय आदि जो है उसकी व्याक्या की गई है तो उसी के अंतर्वपूर्ण श्लोक संख्या 123 में श्यादि शंकराचायर ने ज्यान की जो म तिश्री आदिशंक्राचारजी ने जो references दिये हैं, वो इस समय जो भी उपलब्ध प्रतिया थी उन गरंतों की, उनमें वो references नहीं मिल पाई थे, प्रकाशक को या अनुबादक को, यहां जैसे लिखा है, हमें स्वेताश्वतर उपनिशत में यह शुरुती नहीं मिली, इसी आशे की एक और शुरुती मिलती है, जिसका पाठ इस प्रकार है, तो इस आशे की जो दूसरी शुरुती है, उसको यहां प्रस्तुत किया गया है, इस प्रकार से कुल चार जगह मुझे ऐसे मिले हैं, जहां पर यहां भी लिखाओ है, इस स्लोक में, यह स्टार लगाओ है, हमें यह श्लोक महाभारत के अंत में नहीं मिला लिंग पुरान का श्लोक सर्वता इस प्रकार है लिंग पुरान के यहां पर चैप्टर का भी रेफरेंस दिया गया वैसे ही महाभारत के भी दो श्लोक है प्रिश्चंक है 137 और 252 पर यहाँ पर लिखाए कि महाभारत में इससे मिलता जुलता श्लोक है या फिर इस श्लोक का हमें ही देखिए यह श्लोक है यहाँ स्टार दिया वह इस श्लोक का हमें पता नहीं लगा थोड़े से पाठ भेट से यह शलोक महाभारत शांती परव में मिलता है वह इस प्रकार है तो यह शलोक कहां कहा है यह इन्हें नहीं पता चला और फिर उसी प्रकार प्रिश्च संख्या 252 पे भी है जहां महाभारत का कोई शलोक है जहां से आपका सहस्त्र नाम प्रारंब हो रहे हैं वहाँ पच्छेद में एक और बहुत ही महत्वपून चीज दी गई है जो बहुत काम के देखे एक तो यहां से अत्थ सहस्त्र नाम यहां से सहस्त्र नाम प्रारंब हो रहे हैं वहाँ देखे पच्छेद में जो नाम है उन प्रियादी शंक्राचायर ने किसी एक नाम की क्या व्याख्या की है, तो उससे ठोड़ी सुगमता होती है, अगर आपको श्लोक शंक्राचायर का पता ना हो, केवल नाम की संक्राचा का पता हो, तो फिर उससे ढूने में बहुत आसानी होगी. उसके अलावा, एक दो जगह पे श्रियादी शंक्राचायर जी ने स्पष्ट रूप से लिखा है, जहां पे नाम की व्याख्या की है, कि जो ब्रह्म हैं, वही स्रिष्टी के उपादान और निमित्त कारण दोनों हैं. यह भी, जैसे उनके जो ब्रह्म सूतर के भाष्य का भी इसी संदर्म में, जो है वो लिखा हैं, उन्होंने ब्रह्म सूतर के भाष्य का भी उलेख किया है. पुस्तक तो बहुत पुरानी है लेकिन इसमें भी print का और font का कोई issue नहीं है अभी जो पुस्तक होगी उसमें भी अवश्ची ही गीता प्रेस की पुस्तक है तो किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए और सहस्र नाम है लेकिन अगर हम unique नामों की बात करें बिलकुल अलग-अलग नाम की तो विश्चनु सहस्र नाम में आपको पता होगा कि हर नाम जो है वो unique नहीं है 75 नाम ऐसे हैं जो दो बार repeat हुए है 9 नाम ऐसे हैं जो 3 बार आए हैं और 2 नाम ऐसे हैं जो 4 बार आए हैं तो अगर केवल unique नाम की बात करें तो वो 901 नाम है लेकिन हर जगा जो नाम आए हैं जो शब्द आया है उसका हर व्याख्याकार ने आदिशंकराचार ने भी अलग-अलग context में जिस श्लोक में जिस जगह पे वो शब्द आ रहे हैं उस हिजाब से उन्होंने उसका अलग-अलग अर्थ निकाला है जैसे श्रीमान है तो श्रीमान चार बार जो शब्द है वो आया है सहस्र नाम में वैसे ही कपिल भी मैंने दो बार देखा एक जगह पर तो सपस्ट रूप से महर्शी कपिल शांख्याचार रूप से जो शांख्य दर्शन के प्रवर्तक है उनको रेफर किया है श्री आदिशंकराचार जी ने और दूसरे जगह उन्होंने कुछ शायद रंग का संदर्व लिया है इस प्रकार से जो हजार नाम है वो अर्थ के हिसाब से युनीक है कुछ जो है अगर आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि वह परयाइवाची जैसे हैं मतलब कॉंसेप्ट वही है उसी को अलग तरह से व्यक्त किया गया है तो ऐसा भी आपको लग सकता है पढ़ेंगे लेकिन अपने आप में वह नाम अप जिस स्थान पर आ रहे हैं उस स्थान से उप्युकत है और अब जैसे यह एक श्लोक है एक सो तीन इसके अंतरगत आपको आ रहे हैं तीन पाँच चार नौ तीन बारह नाम आ रहे हैं तो यह नाम एक दूसरे से अलग नहीं है एक लए में अगर जब भाष्य आप पढ़ेंगे तो बिल्कुल एक लए में आ जाते हैं जैसे अधरित और स्वध्रित अगर मैं परहूँ प्रित्वी आदी धारन करने वालों को भी धारन करने वाले होने से किसी से भी धारन नहीं किये जाते हैं इसलिए अध्रित है तो ये अध्रित नाम की वैख्या होई फिर अगले पैरग्राफ में जवाब पढ़ेंगे यदि ऐसा है तो स्वयम किस से धारन किये जाते हैं ऐसी शंका होने पर कहते हैं वे स्वयम अपने आप से ही धारन किये जाते हैं अथा वे स्वध्रित है शुरुती कहती है भगवन वह किसमे स्थित है अपनी महिमा में तो अगर आप यहां देखेंगे तो यह देखिए संस्कृत में लिखा है सुटी यह छांदों की उपनिशन से लिया गया है यह जो हिंदी में अनुवाद है और अंत में जैसे मैंने बताया कि महात्मयादी दिया गया है ग्रंथ का और 142 वे श्रोप पे पुस्तक समाप्त हो रही है तो यह थी कुछ जानकारी गीता प्रेस गोरक पुर्द्वारा प्रकाशित श्री विश्नु सहस्तनाम श्रीमत आदिशंकराचार एकृत भाष्य सहित हिंदी अनुवाद सहित पुस्तक मैंने देखी थी गीता प्रेस की वेब साइट पे उपलब्ध तो है और हिंद वाले लिंक पर क्लिक करने पर डिटेल व्यू देखने पर वो पेज लोड नहीं हो रहा है तो पता नहीं किस प्रकार का इश्यू है अगर ऑफलाइन दुकान से आपको पुस्तक लेने में इंटरेस्ट हो तो वहां से इंक्वाइर कर सकते हैं और अगर वेब साइट पे वो ट्राइ किया वो लोड नहीं हो रहा है वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो